नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं मुकेस हेल्प इन गाइडलाइन का पालन सक्ति से किया जाएगा दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि अनलॉक वन की गाइडलाइन के अंसार 8 जून को बहुत से धार्मिक इस्थानों को खोल दिया गया था उनमें उत्राखंड के चारधाम भी सामिल थे परंतु दर्शन के लिए सिर्फ आसपास के लोगों की पर्मिशन थी दूसरे जिले और राजियो के लोगों को यात्रा में आने की पर्मिशन नहीं थी लेकिन अब अनलॉक वन खतम होने वाला है और अनलॉक टू को लेकर चर्चाएं हो भी हो रही है देव स्थानम बोर्ड ने एक जुलाई से चार धाम यात्रा को लेकर नई गाइडलाइन जारी कर दी है इस गाइडलाइन में भी कुछ लोगों के लिए तो खुसी की बात है और कुछ लोगों को अभी भी इंतजार करना होगा अगर आप यात्रा पर जाना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत जरूरी जानकारी मिलने वाली है जिसके बगएर आप यात्रा में नहीं जा सकेंगे तो आईए जानते हैं विस्तार से नई गाइडलाइन में स्रिधालों के लिए क्या मैसेज है दोस्तो इससे पहले सुरू करें मेरी आपसे एक प्यारी सी रिउकेस्ट है कि वीडियो के नीचे रेड कलर से लिखे सब्सक्राइब बटन को दबा दें और साइड में बनी उनको गाइडलाइन्स जारी कर दी गई है आगामी 1 जुलाई से चार धाम यात्रा सुरू होगी इस गाइडलाइन में उत्राखन के लोग ही चार धाम यात्रा में जा सकते हैं लेकिन उत्राखन राज के वो लोग यात्रपन नहीं जा सकते जिनका एरिया, कंटेंडमेंट जोन और बफर जोन में सामिल है यात्रा शुरू करने से पूर्व देव स्थानम बोर्ड की बेव साइट पर पंजी करन करना जरूरी होगा इसमें स्रिधालों को अपनी पूरी जानकारी देनी होगी सभी सर्तों के संबंद में सेल्फ डिकलेरेशन करना होगा फिर यात्रा के लिए ई-पास जारी होगा हर धाम में केवल एक ही रात रिठायने की इजाजत होगी किसी भी आपदा की इस्तिती में इस्थानी प्रसाचन की अनुमती लेनी होगी कोविड-19 के लच्छडवाले ब्यक्ति यात्रा नहीं कर सकते 65 वर्ष से अधिक उम्र के बुजुर्गों 10 वर्ष से कम उम्र के बच्चे यात्रा में नहीं जा सकेंगे किसी भी ब्यक्ति को एक से अधिक स्वास्त सम्मंदी परिसानी हो तो यात्रा में नहीं जा सकता यात्रा में जाने पर हैंड सनिटाइजर और मास्क अनिवार होगा सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना भी अनिवार होगा कोई भी स्रत्धालू धाम में मंदीर गर्बग्रय सभा मंडप के अग्रभाग में नहीं जा सकेंगे मंदीर में प्रिवेस से पहले हाथ पैरध होना जरूरी होगा परिसर के बाहर से लाए किसी भी प्रसाद को मंदिर परसर में लाना वर्जित रहेगा देव मूर्ती को इसपर्स करना वर्जित रहेगा दोस्तो उत्राखंट से बाहर के राज्यों के सिर्धालों को अभी और इंतजार करना होगा बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिने उम्मीद थी कि एक जुलाई से चारधाम यात्रा पर जा सकेंगे पर अभी भी उनको इंतजार करना होगा दोस्तो चारधाम तीर्थ परोहित हक हकोगधारी महा पंचायत के अध्यच क्रश्नकांत कोटियाल ने जुलाई माय में चारधाम यात्रा सुरू करने का विरोध किया है अध्यच का कहना है कि मानसून काल में यात्रा को सुरू करना खत्रे से खाली नहीं है इसके अलावा जब तक कोरोना संक्रमन पूरी तरह से नियंत्रण में नहीं आता तब तक यात्रा सुरू नहीं की जानी चाहिए दोस्तो चारधाम यात्रा से समंदि सभी अपडेट में हमारी नजर है अगर कोई भी बदलाव होता है तो उसकी जानकारी आपको वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी इसलिए आप चैनल से जुड़े रहें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि चार धाम की नई जानकारी सबसे पहले आपको मिले वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करें और आगे भी सेयर करें ताकि ये जानकारी सभी तक पहुँच सके फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में आप अपना ख्याल रखें जैहिंद बंदे मात्रम